हेलो दोस्तों, welcome back to my channel. कैसे हैं आप सभी लोग? आज के वीडियो में हम बात करेंगे यूनिवर्सिटी ऑफ मुंबई आइडल का जो इंटरनल्स एग्ज़ाम है डिफरेंट कोर्सेज के लिए, जैसे F Y B com, F Y B A, S Y B com, S Y B A और कुछ अदर सब्जेक्ट जैसे एम कॉम के भी सब्जेक्ट्स हैं जिसमें फोर्टी मार्क का इंटरनल है, सिक्सटी मार्क का एक्सटर्नल है। तो उन सब के एग्ज़ामिनेशन कैसे होंगे इस वीडियो में हम डिटेल में डिस्कस करेंगे। आपसे बस इतना रिक्वेस्ट है कि ये वीडियो ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक जो है शेयर कीजिए ताकि उनको भी इस चीज़ के बारे में पता चले, अपडेट्स के बारे में। ठीक है, अभी एक ये नोटिस है, ये नोटिस आया है तीस दिसंबर को। हालांकि एक पहले भी मैंने अपडेट किया था, लेकिन वो सिर्फ जनवरी दिसंबर सेशन सेमेस्टर टू और सेमेस्टर फोर के लिए था और रिपीटर्स के लिए था। ये जो है तीस दिसंबर को आया है। ये एक दूसरा नोटिस है जिसमें यहाँ पे विंटर सेशन भी लिखा है, लेकिन अगर आप और आगे जाके पढ़ोगे, यहाँ पे देखो Date of Commencement, यहाँ पे क्या मेंशन किया है, ऑनलाइन इंटरनल एग्जामिनेशन। मतलब जो इंटरनल एग्ज़ाम है जैसे एफ वाई में एफ सी सब्जेक्ट्स का होता है Foundation Course, तो जो Foundation Course एफ वाई और एस वाई का जो है वो इंटरनल एग्ज़ाम ऑनलाइन होगा। अब यहाँ पे क्वेश्चन आता है किसके लिए सर, यहाँ पे ट्वेंटी टू मेंशन किया है। तो यहाँ पे आगे अगर आप पढ़ोगे only for subjects of foundation course, क्योंकि एफ सी का ही ट्वेंटी फाइव मार्क का जो है इंटरनल होता है, बाकी सेवेंटी फाइव मार्क का पेपर होता है। एफ सी का इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस और बाकी अदर सब्जेक्ट्स का मेरे चैनल पे आपको मिल जाएगा प्लेलिस्ट में। क्या लिखा है, फॉर जुलाई सेशन दो हज़ार बाईस और तेईस। इसको रफ करके मैं आपको समझा देता हूँ। देखो क्या लिखा है, दो हज़ार बाईस तेईस अकेडमिक ईयर, मतलब इसमें जुलाई सेशन जिन्होंने एडमिशन लिया था लास्ट ईयर उनके लिए भी ये है, और साथ में जनवरी दिसंबर दो हज़ार बाईस के लिए भी है। मतलब जनवरी दिसंबर जो है दो हज़ार बाईस जिनका एग्जामिनेशन अभी होगा सेमेस्टर टू सेमेस्टर फोर का, उनके लिए भी, और साथ में जुलाई सेशन जिनका फर्स्ट ईयर सेमेस्टर वन जिनका सेमेस्टर थ्री का एग्जामिनेशन होगा उनके लिए भी है। और उनका एग्जामिनेशन कैसे होगा, ऑनलाइन मोड से होगा। किससे होगा, ऑनलाइन मोड से। तो ये चीज़ तो कंफर्म हो गई। अब जो एफ वाई और एस वाई का चीज़ तो कंफर्म हो गया भाई, एफ वाई का एग्जामिनेशन और एस वाई का same, first year B com, first year B A, second year B com, second year B A, ठीक है, यहाँ पे मेंशन किया। और साथ में अभी लास्ट ईयर से जो है अकाउंटिंग फिनांस, जैसे मैफ कोर्स होता है, बैचलर ऑफ अकाउंटिंग, मतलब bachelors in accounting finance, commerce का ही कोर्स है लेकिन स्पेशलाइज्ड है कोर्स। तो यहाँ पे स्पेशलाइज्ड कोर्स के लिए भी वही सेम चीज़ बताया है कि इसका भी जो एग्जामिनेशन होगा वो ऑनलाइन होगा, जुलाई सेशन यहाँ पे मेंशन किया है, ठीक है।
यहाँ पे जनवरी दिसंबर सेशन इसलिए नहीं मेंशन किया है क्योंकि इस साल से वो ऐड होगा, लास्ट ईयर से ऐड नहीं था। यहाँ पे शेड्यूल दिया गया है नौ बजे से लेके पाँच बजे तक इक्कीस जनवरी, नौ से लेके पाँच बजे तक इक्कीस जनवरी एफ वाई और एस वाई का, ठीक है। सिमिलरली जो है अगर आप देखोगे तो यहाँ पे भी मेंशन किया गया है, ये किसका है, फर्स्ट ईयर का है, ये सेकेंड ईयर का है, और यहाँ पे डेट लाइक टाइम मेंशन किया गया है और यहाँ पे डेट मेंशन किया, ठीक है। सो इस तारीख को जो है आपका इंटरनल एग्जाम्स होगा भाई 21 जनवरी को, तो ये डेट आप याद रखिएगा। इसके लिए मैंने बोला शेयर कर देना first year second second year सभी स्टूडेंट को, जुलाई सेशन वाले को भी, कि भाई 21 जनवरी को आपका इंटरनल एग्ज़ाम होगा। तो अगर इंटरनल एग्ज़ाम होगा तो जो है आपको एक लिंक आएगा, अगर लिंक नहीं आएगा तो फिर जो है जो आइडल का वेबसाइट है, ठीक है, वहाँ पे जो है जो नंबर दिया है उस नंबर पे भी आप कॉल कर सकते हैं, या मुझे कुछ अपडेट आएगा कि भाई ये एग्ज़ामिनेशन ऑनलाइन कंडक्ट करने वाले हैं तो कैसे मोड से कंडक्ट करेंगे, क्योंकि ये तो सिर्फ टेंटेटिव डेट्स है, ये कैसे कंडक्ट करेंगे ऑनलाइन वो तो पता है, लेकिन कौन से ऐप से कौन से ब्राउज़र से करेंगे और उसका लॉगिन पासवर्ड कैसे होगा ये स्टूडेंट को कैसे पता चलेगा, वो सारी चीज़ें आएगा नोटिस। अभी इक्कीस जनवरी है तो हो सकता है विद इन अ वीक के अंदर जो है, क्योंकि ये तीस दिसंबर को आया है तो हो सकता है कि नेक्स्ट वीक तक इसका अपडेट आ जाए कि कैसे एग्जामिनेशन, और जैसे मुझे पता चलेगा वैसे मैं अपडेट कर दूंगा। और अगर आप यूनिवर्सिटी जा रहे हो बुक्स के लिए या कोई दूसरी इंक्वायरी के लिए तो आप इस क्वेश्चन का भी इंक्वायरी कर सकते हैं और मुझे व्हाट्सअप पे या टेलीग्राम पे जो है इन्फॉर्मेशन मैसेज कर सकते हैं, ठीक है। आप मुझे टैग कर दीजिएगा क्योंकि मैसेज मैं नहीं देख पाता हूँ, तो टैग करेंगे तो मैं जो है ईजिली देख लूँगा। ओके, सो आई होप आपको समझ में आ गया होगा। अब यहाँ पे वो स्टूडेंट जो एम कॉम वाले हैं उनका भी जो है सिक्सटी और फोर्टी वाला रेशो है, सिक्सटी और फोर्टी वाला रेशो, फोर्टी मार्क का जो रहेगा इंटरनल, सिक्सटी मार्क का जो रहेगा वो एक्सटर्नल। तो सिक्सटी मार्क का बात तो समझ में आता है कि साठ मार्क्स हो जाएगा, लेकिन फोर्टी मार्क का क्या, तो उसका अभी ये देखने के बाद जो है हम ऐसा ऑब्जर्व कर सकते हैं, कंफर्म तो नहीं कर सकते हैं, लेकिन ये चीज़ मान के चल सकते हैं कि इंटरनल जो एग्जामिनेशन होगा हो सकता है पॉसिबल यही हो कि जो है ऑनलाइन एग्ज़ाम्स आपका इंटरनल हो और एक्सटर्नल के केस में क्या हो, जो है ऑफलाइन जैसे कंडक्ट कराया जा रहा है वैसे ऑफलाइन, जैसे ये फर्स्ट ईयर सेकंड ईयर का कंडक्ट कराया जा रहा है वैसे सेकंड आपका एम कॉम का भी कंडक्ट कराया जा सकता है, राइट। अब यहाँ पे ये भी स्टूडेंट का क्वेश्चन रहेगा कि सर ये जो इंटरनल एग्जाम्स होगा उसमें कौन से चैप्टर्स आएगा। तो देखो अभी तो हम कुछ बोल नहीं सकते हैं, हो सकता है कि पूरे चैप्टर से आए, मतलब पूरे बुक से आ सकता है, या तो फिर क्या होगा कि चार मॉड्यूल्स है तो चार मॉड्यूल में से दो मॉड्यूल दे दिया जाए, मतलब चार यूनिट है तो दो यूनिट में इंटरनल एग्जाम्स दे दिया जाए, क्योंकि रेगुलर कॉलेज में तो वैसे ही कंडक्ट कराया जाता है, है ना। तो ये सारी चीज़ें क्लियर नहीं हुई है, तो आगे चल के हो सकता है कि आइडल जो है नोटिस देगा जिसके बारे में कि भाई एग्जामिनेशन कौन से, कितने चैप्टर्स कैसे होने वाले हैं, इंस्ट्रक्शन देगा सारी चीज़ें। और पहले की तरह भी जो है थोड़ा लेट करता है बट ठीक है। तो भाई आप चैनल को फॉलो करके रखें और जो है Instagram पे भी फॉलो करके रखें, ताकि जब मैं अपडेट करूँ तो वीडियो आप लोग को तक टाइम पे पहुँच जाए। क्योंकि मैंने अक्सर देखा है मुझे वही लोग मैसेज करते हैं जो लोग मेरा वीडियो नहीं देखते हैं, और जो लोग मेरा वीडियो देखते हैं वो एक जेन्युइन क्वेश्चन पूछते हैं कि सर आपने ये वीडियो अपलोड किया है तो उस वीडियो में आपने ये चीज़ बताया है, तो मेरे को ये चीज़ का पर्टिकुलर डाउट है, या तो कमेंट में ऐड कर देंगे या फिर व्हाट्सअप या व्हाट्सअप पे या तो फिर Instagram पे मैसेज करेंगे। तो अगर मुझे ऐसा फील होता है कि हाँ वो वीडियो में मैं टॉपिक चीज़ स्किप किया हूँ या उसके ऊपर मैंने वीडियो नहीं बनाया, तो मैं आपको रिप्लाई करता हूँ। और जो ऐसी क्वेश्चन पूछेंगे कि सर ये क्या है वो क्या है, तो भाई उसके लिए जो है आपका मैसेज जो है वो चला जाता है, फिर उसमें रिप्लाई नहीं हो पाएगा, ठीक है। सो रिक्वेस्ट है कि आप लोग जो है सब्सक्राइब करके रखें, वीडियोस को पूरा देखें, जो मेरे पुराने वीडियोस हैं उसको भी देखें, तो उससे समझ में आएगा कि आपका एग्जामिनेशन ऑफलाइन होने वाला है, कौन से डेट को होने वाला है, कैसे आपको चेक करना है, कैसे लॉगिन करना है, सारी चीज़ें, कैसे पढ़ाई करना है, सारी चीज़ें मैंने अपलोड करके रखा है सिर्फ आपके ईज़ के लिए, मतलब सब आपके आसानी के लिए। सो आप जो है वीडियो बनाया है तो उस चीज़ को देखिए और पढ़िए आराम से, ठीक है। अगर फिर भी कुछ क्वेश्चन है तो भाई अगर जेन्युइन क्वेश्चन है तो कमेंट कर देना, मैं डेफिनेटली श्योर एक घंटे के अंदर जो कमेंट्स आते हैं उसका मैं रिप्लाई कर दूंगा अगर वो क्वेश्चन जेन्युइन हुए तो, ठीक है। चलो मिलता है नेक्स्ट वीडियो में।